हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे Bihar Post Matric Scholarship का फॉर्म कैसे फिल करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं। 2022-23 सेशन के लिए जो है Bihar Post Matric Scholarship के लिए फॉर्म फिलअप स्टार्ट कर दिए गए हैं। SC ST कैंडिडेट्स अभी फिलहाल ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं। BC EBC को वेट करना है, उनका भी कुछ दिन बाद स्टार्ट कर दिया जाएगा। मैं आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसकी पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन बताऊंगा, साथ ही साथ डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करने हैं, स्कॉलरशिप के लिए कैसे अप्लाई करने हैं, Fee Receipt कैसे बनवाने हैं, बोनाफाइड कैसे बनवाने हैं, कैसे अपलोड करने हैं सभी डॉक्यूमेंट्स को, जाति निवास जो लगता है वो, आय जो लगता है वो सब आपको कैसे अपलोड करनी है, पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन के साथ ये वीडियो होने वाली है। वीडियो लंबा होगा बट आपको पूरा इंफॉर्मेशन देके जाएगा वीडियो। ये वीडियो देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ये मेरा वादा है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है स्कॉलरशिप का पोर्टल है जहां से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। यहां पे पाएंगे तो देखिए apply for the post matric scholarship 22-23 SC ST only, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपके सामने एक वेबसाइट खुलेगा और यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि PMS is currently open for SC ST student only, मतलब SC ST के लिए अभी फिलहाल यहाँ पे आवेदन स्टार्ट करे गए हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करना है। आज से फॉर्म फिलअप एक्चुअल में स्टार्ट हुआ है। अगर कोई जो है दो दिन पहले जो स्टार्ट हुआ था उस दिन अगर आपने फॉर्म फिल किए होंगे तो वो मान्य नहीं होगा, आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना होगा और वो ले लेगा आपका सारा डाटा, ठीक है ना। और यहाँ पे देखिए अभी बोला जा रहा है कि अभी जो है BC EBC स्टूडेंट को जो है रिक्वेस्टेड किया गया है कि अभी आप वेट करें ताकि पोर्टल पे बहुत जल्द आपके लिए भी ओपन होगा। और SC ST का यहाँ पे देखिए आवेदन स्टार्ट है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे इस प्रकार से जो है गाइडलाइंस खुलेंगे, स्टेप्स बताए गए हैं कि कितने स्टेप्स में आपको फॉर्म को भरना है और फाइनलाइज तक मैं आपको दिखाऊंगा। ये पांचवा स्टेप जो दिख रहा है ना पूरा फाइनलाइज करके दिखाऊंगा, 22-23 वाला ही, कोई पुराना वाला मैं नहीं दिखाने वाला हूं, ठीक है। इसको डिक्लेयर करेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना पूरा नाम लिखना होता है, फिर यहाँ पे फादर्स नेम लिखना होता है, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना होता है, यहाँ पे आपको जेंडर लिखनी बतानी होती है, रिलीजन बताना है कि आप हिंदू मुस्लिम क्या है, कैटेगरी बताएंगे। अभी SC ST का ही यहाँ पे शो होगा, BC EBC का बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा। मैं आपको बार बार ये चीज बता रहा हूँ, आपको वेट करना है। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लिखेंगे और यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके ईमेल पे ओटीपी जाएगा, उसको वेरीफाई कर लेंगे। फिर मोबाइल नंबर लिखेंगे, मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, उसको वेरीफाई कर लेंगे। मोबाइल और ईमेल वेरीफाई करने के जस्ट बाद ही फ्रेंड्स यहाँ पे आपको आधार नंबर अपना लिखना है और ईयर लिखना है। जैसे 2000 मान लीजिए आपका ईयर है तो 2000 लिखेंगे, उन्नीस सौ संतानवे है तो उन्नीस सौ अंठानवे जो भी है, इसके वजह से अपना पूरा नाम लिखेंगे जिस तरह से आधार कार्ड पे है। एक चीज का बेहतरीन तरीके से समझ लेंगे फ्रेंड्स, जिस तरह से आपके मैट्रिक पे सभी जानकारी है उसी तरह से आपके आधार कार्ड पे होनी चाहिए, डेट ऑफ बर्थ, नाम, फादर नेम, सब चीज। और जिस तरह से आपका आधार कार्ड मैट्रिक कार्ड पे है उसी तरह से आपका अकाउंट पे भी सारा जानकारी सेम सेम होनी चाहिए। अगर तीनों डिफरेंट है तो आपका पैसा कभी नहीं आएगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो इस चीज को ध्यान देंगे, पहले आप सुधरवा लेंगे अगर कुछ भी मिस्टेक है, तीनों अलग अलग है तो। अगर मिस्टेक नहीं है तो आप फॉर्म को इजीली अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करेंगे तो डाटा सर्वर से फैच होकर वेरीफाई हो जाएगा। इस कैप्चा कोड को भर के यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद से आपको एक बार अच्छे से वेरीफाई कर लेना है कि जो भी आपने जानकारी यहाँ पे फिल किया है सब चीज सही है कि नहीं है। अगर कुछ भी गलत है तो आप इसे बैक जाके मॉडिफाई करेंगे, नहीं गलत है तो रजिस्टर हेयर का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। रजिस्टर करते ही फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे मिल जाता है, रजिस्ट्रेशन यूजर आईडी मिल जाता है, पासवर्ड आपके मेल पे और मोबाइल पे भेज दिया जाता है। अपना मोबाइल नंबर, मेल आईडी को चेक करेंगे, आपको पासवर्ड मिल चुका होगा। और यहाँ पे आपको प्रिंट करके इसका हार्ड कॉपी अपने पास जरूर रख लेंगे। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here to continue, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे अगले स्टेप में फ्रेंड्स आपको अपना लॉगिन करना है। तो हम यहाँ पे करते हैं लॉगिन। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे लॉगिन करते हैं, अब आपको पासवर्ड अपना चेंज करना होता है। तो पासवर्ड क्या करेंगे, कैसे चेंज करेंगे, तो यहाँ पे दोबारा अपना नाम लिखेंगे, जो मोबाइल नंबर आपने दिया था रजिस्ट्रेशन करते वक्त वो नंबर फिर से लिखेंगे और गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ओटीपी वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको देखिए पासवर्ड अपना एक बना लेनी है। पासवर्ड आप जैसे बनाना चाहते हैं वैसे पासवर्ड आप बना लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं, मान लीजिए आपका सपोज नाम राजू है तो R A J U at the rate उन्नीस सौ संतानवे या दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस ऐसे करके आप पासवर्ड एक दो तीन ऐसे करके पासवर्ड आप जो है बना लेंगे। तो इस तरह से पासवर्ड आप एक क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे भी सेम उसी पासवर्ड को लिखेंगे, इस कैप्चा कोड भर के चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे, आपका पासवर्ड जो है रीसेट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। पासवर्ड जैसे फ्रेंड्स आप रीसेट करते हैं तुरंत आप लॉग आउट हो जाते हैं और आपको दोबारा से लॉग इन करना होता है नया जो है पासवर्ड के साथ। तो यूजर आईडी वही रहेगा, पासवर्ड जो आपने चेंज करा वो पासवर्ड यहाँ लिखेंगे, कैप्चा कोड भर के लॉग इन कर लेंगे। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे लॉग इन करते हैं तो आपका यहाँ पे लॉग इन हो जाता है, आपका नाम यूजर आईडी शो होता है। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में दिखा रहा है you will be able to apply for the post matric scholarship 2022-23 only, यानी फ्रेंड्स आप जो है 2022-23 सत्र के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। पिछले साल क्या हुआ था कि तीन साल का कंबाइन करके अप्लाई कर रहे थे बच्चे, लेकिन इस बार क्या हुआ है कि केवल 22-23 के सत्र वाले ही बच्चे फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। भले आप ग्यारहवीं में पढ़ रहे हो, बारहवीं में पढ़ रहे हो या ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर है, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर है। अगर आप थर्ड ईयर में पढ़ रहे हैं, आपका सत्र बाईस तेईस है तो थर्ड ईयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको फॉर्म को भरना है। चलिए यहाँ पे देखिए ये सारे स्टेप्स को हम कंप्लीट करेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। यहाँ पे देखिए आपको इस तरह से कुछ दिख रहा है। आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे चार बटन मिलेंगे। इसमें सबसे पहले आपको अपडेट पर्सनल डिटेल्स वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे अब आपकी पर्सनल जानकारी यहाँ पे पूछी जाएगी। तो काफी सारी इंफॉर्मेशन है, अच्छे से समझ लीजिएगा। यहाँ पे अपना मदर्स नेम लिखेंगे, यहाँ पे आपको जो है कास्ट बतानी है कि आप किस कास्ट से बिलोंग करते हैं। एस सी एस टी जितने भी कास्ट है ना उन सबका यहाँ पे लिस्ट है। तो आप यहाँ पे देखिए सारे लिस्ट आप देखेंगे और इसमें से जो भी आपका कास्ट है वो अपना कास्ट जो है चूज कर लेंगे। चौपाल, दबरार, धोबी, जो भी कास्ट होता है। उसके बाद यहाँ पे सब कास्ट आएगा, तो जिसमें मान लीजिए हम यहाँ पे कोई भी एक यहाँ पे धोबी चूज करते हैं तो धोबी के अंतर्गत जो भी सब कास्ट है वो यहाँ चूज करने का ऑप्शन आएगा।
तो यहाँ देखिए सब कास्ट नहीं आ रहा है, इसे छोड़ देंगे। फिर आपको नीचे आनी है, यहाँ पे आपको पूछ रहा है क्या आप दिव्यांग है, अगर दिव्यांग है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। एक्यूपेशन, आपके फादर एक्यूपेशन क्या है, पिताजी क्या करते हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट है या यहाँ पे बिजनेस या फार्मर या प्राइवेट जॉब या अदर, जो भी है आप अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। इसके बाद आपको रिलीजन बतानी है। यहाँ पे आपका mobile number, email ID show हो रहा है। यहाँ पे आपको अपना प्रॉपर जो है एड्रेस को फिल करना है, जो भी आपका आधार कार्ड के अकॉर्डिंग एड्रेस है उसको अकॉर्डिंग आप फिल करेंगे, पिन कोड लिखेंगे। परमानेंट एड्रेस सेम है तो सेम सेम टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपडेट करके गो टू होम पे आ जाएंगे। गो टू होम पे आने के बाद से अब आपको बैंक डिटेल्स पे क्लिक करना है। अब आपको बैंक की जानकारी को भरनी है, तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स में मैंने क्लिक कर दिया हुआ है। अब यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड लिखना है और यहाँ पे ऑटोमेटिक बैंक आ जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे जो है एक आईएफएससी कोड लिख रहा हूँ, ठीक है ना, और मैं यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक आ गया बैंक का नाम। आईएफएससी कोड डालते ही ऑटोमेटिक बैंक का नाम आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो है अपना अकाउंट नंबर लिखेंगे, दोबारा से बैंक अकाउंट नंबर लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे डाटा को सेव कर देंगे। अकाउंट डिटेल्स अपडेट करते ही फ्रेंड्स आप जो है होम पेज पे आ जाते हैं दोबारा से। अब यहाँ पे आपको देखिए सर्टिफिकेट डिटेल्स का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमने पर्सनल डिटेल्स को किया, उसको बैंक डिटेल्स को किया। अब यहाँ करते हैं सर्टिफिकेट डिटेल्स पे क्लिक। जैसे सर्टिफिकेट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका इस तरह से जो है सर्टिफिकेट की जानकारी को अपलोड अपडेट करना है। तो यहाँ पे समझना, यही समझना बहुत ही मैंडेटरी है। अगर आप ये अच्छे से समझ लेंगे ना तो आपको फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा और फॉर्म आपका रिजेक्ट नहीं होगा। यहीं पे आपको समझना है थोड़ा सा। अब यहाँ पे देखिए सर्टिफिकेट में क्या क्या आपको अपलोड करनी है। तो देखिए सबसे पहले आपका रेसिडेंशियल प्रूफ, आपको निवास प्रमाण पत्र आपको अपलोड करनी है। यहाँ पे किसके द्वारा आपने इशू करवाया, डीएम या एसडीओ या आरओ। आरओ रेवेन्यू ऑफिसर होगा, तो मोस्टली लोग आरओ वाला ही कराएंगे, तो आरओ यहाँ चूज करेंगे, revenue officer. Issued to self, आपके लिए इशू किया गया है। यहाँ पे आपको जो है पत्रांक संख्या लिखना है कि आपने कब बनवाया हुआ है। आवासीय प्रमाण पत्र की संख्या जो होती है, आगे का यहाँ पे देखिए B R C C O already दिया रहता है निवास प्रमाण पत्र पे, और यहाँ पे आपको आगे की 2022-21 ये इतना तक रहेगा। उसके बाद जो संख्या होती है वो यहाँ पे आपको लिख देना है। और अपना जो है अपलोड सर्टिफिकेट, उस सर्टिफिकेट को स्कैन करके यहाँ पे जो है आपको अपलोड करनी है। एक चीज ध्यान देंगे, 400 केबी से कम रहेगा, पीडीएफ में आपको अपलोड करनी है, ब्लैक एंड व्हाइट आपको अपलोड करना होता है। यहाँ पे आपको प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि, कब आपका प्रमाण पत्र जारी हुआ है, ये चीज आपको यहाँ से कैलेंडर से चूज करनी है कि 2021 में, 2022 में। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है एक साल से ज्यादा ओल्ड वाला जो है प्रमाण पत्र यहाँ पे अपलोड ना करिए। इस चीज का आपको बेहतरीन तरीके से समझ लेना है। 6 मंथ्स के अंदर रहेगा तो और बेहतरीन रहता है। तो लेटेस्ट वाला जो है जाति निवास आय आप अपलोड करेंगे तो वो बेहतरीन रहता है, ठीक है ना। तो ये चीज आप इजिली अपलोड कर पाएंगे, इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी जहां तक मुझे पता है। अब यहाँ पे आपको आय प्रमाण पत्र अपलोड करना है, ये भी बता देंगे किसके द्वारा इशू किया गया है। यहाँ पे ये बताना है कि इशू टू सेल्फ या फादर या मदर। देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहे हैं, आप अपने लिए इशू करवाए हैं, आवेदनकर्ता कौन है, सेल्फ में हो जाएगा, फादर के नाम से अगर आपका आय प्रमाण पत्र है तो फादर वाला यहाँ चूज करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फादर वाला भी आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, फैमिली इनकम वाला।
या सेल्फ भी अपलोड कर सकते हैं। सेल्फ में भी आप अपलोड करेंगे ना, तो जब आप आय प्रमाण पत्र बनवाते हैं ना तो वहां पे लिखता है पारिवारिक इनकम क्या है, आपकी परिवार का ही इनकम, आपका इनकम नहीं, परिवार का इनकम जो है जोड़ा जाता है। समझ में आया ना? तो ये चीज आप यहाँ चूज करेंगे। यहाँ पे आपको बताना है 22 या 23 वाला। देखिए यहाँ पे ऑलरेडी लेटेस्ट वाला ही लग रहा है, तो इनकम जो है आपका लेटेस्ट वाला ही ऑप्शन यहाँ पे खुल के आ रहा है, 22-23 का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन वही आप इसमें देखेंगे आवासीय वाला में तो 20, 21, 22, 23 वाला ये तीनों अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट नंबर फिर से लिख देना है और अपलोड सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको वो चूज करके अपलोड करनी है और कब आपने जारी करवाया इसको यहाँ पे जो है बतानी है। इसके बाद से आय एनुअल इनकम आपको बतानी है कि आप जो है उस पर कितना एनुअल इनकम दिए हैं, जैसे कि 1,20,000 या तीस, नब्बे हजार या दो लाख ढाई लाख। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा 2.5 लाख से कम वाला जो है इनकम प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे अपलोड करनी है, 2.5 लाख से कम का ही आपको बनवानी है। यहाँ पे आपको जो है अपना जाति सर्टिफिकेट, यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट आपको जो है अपलोड करनी है। यहाँ पे देखिए आपको बताना है सेल्फ वाला ही आएगा यहाँ पे, और यहाँ पे आपको चूज करना है कि 20, 21 या 22 यहाँ पे आपको बतानी है और उसके आगे का संख्या यहाँ पे आपको लिख देनी है। फिर अपलोड सर्टिफिकेट और कब आपका जारी किया गया है और यहाँ पे सेव एंड अपलोड पे क्लिक करेंगे चूज करके फाइल को। तो फ्रेंड्स ये तीनों डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने में मुझे नहीं लगता कहीं पे आपको दिक्कत होगी, ठीक है ना। आप अच्छे से आवेदन संख्या को पढ़ेंगे ना तो 2022 के बाद वाला जो सेक्शन है वो आपको यहाँ पे लिखना है बस, बाकी सब सेम आपको जो है मिलेगा आपके जो है सर्टिफिकेट पे, प्रमाण पत्र पे, ठीक है ना। आय प्रमाण पत्र वहां लिखा रहता है सर्टिफिकेट नंबर। उसके बाद से आप यहाँ पे अपलोड करके यहाँ पे गो टू होम पे आ जाएंगे। जाति निवास आय अपलोड करने के बाद से आप होम पे आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए आपका जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्टेटस में सब चीज डन दिखा रहा है, यानी सारा चीज आपने कर लिया हुआ है। अब आपको फोटो यहाँ पे अपलोड करनी है, तो यहाँ पे आपको आना है अपलोड इमेज वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अब अपना जो है सुंदर सा हाफ फोटो 200 बाई 230 पिक्सल का, 50 के भी से कम होनी चाहिए, इसको आप यहाँ पे चूज करेंगे और सेव फोटो पे क्लिक करके अपलोड कर लेंगे। ये अपलोड करने के बाद से गो टू होम पे आएंगे। फोटो अपलोड करने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपका फोटोग्राफ आ जाता है और यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन स्टेटस में सारा चीज आपका डन दिखा देता है। यानी इस पर फ्रेंड्स देख सकते हैं काफी ज्यादा बदलाव किया गया है। अब यहाँ पे आपने जो है personal details, bank details, certificate details और फोटो, ये चार चीज आपने कर लिया है। अब आपको यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप जो है अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अभी ये आगे प्रोसेस नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पे नहीं प्रोसेस हो रहा है, मैंने दोबारा क्लिक किया, देखिए एक बार और मैं क्लिक करता हूं। यहाँ पे एक चीज आपको और समझना है, यहाँ पे देखिए साफ साफ ऊपर में ही लिखा हुआ है हेडलाइन में कि आपको जो है personal details, bank details, caste, income, residential certificate जो है अपलोड करने के बाद से, अपडेट करने के बाद से आपको वेट करना है। Kindly wait for the verification process. अब आपको वेट करना है वेरिफिकेशन प्रोसेस के लिए। तो आप क्या करेंगे फ्रेंड्स, कुछ दिन तक वेट करेंगे वेरिफिकेशन के लिए। जैसे आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद से आपको एक रजिस्टर ईमेल आईडी पे एंड मोबाइल नंबर पे जो है मैसेज जाएगा कि आपका जो है सक्सेसफुली वेरिफिकेशन कर लिया गया है। जैसे वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है आपको मैसेज और मेल के द्वारा जो है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के द्वारा मेल जाएगा या मैसेज जाएगा, आप जो है पढ़ेंगे और समझ जाएंगे कि हाँ मेरा वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है।
वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद जो है ये अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप का जो है बटन इनेबल होगा और उसके बाद आप जो है अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही हम आपको बता पाएंगे। इस बार देख रहे हैं ना काफी ज्यादा बदलाव किया गया है। तो अभी आप क्या करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से पासवर्ड चेंज करेंगे, पासवर्ड चेंज करने के बाद से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करके जो है आप ये चार चीज को अपडेट कर लेंगे, personal details, bank details, certificate details और फोटो। इतना अपलोड करने के बाद से आपको वेट करना है और ये लोग जो है वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद से अब इनके ऊपर छोड़ दीजिए, ये लोग आपका वेरिफिकेशन प्रोसेस कंप्लीट करेंगे और आपको एक मैसेज कर देंगे मोबाइल पे और ईमेल पे कि आपका वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद आप दोबारा से लॉगिन करेंगे और यहाँ पे आपको ये वाला बटन इनेबल मिलेगा, अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप। इस पे आप क्लिक करके जो है फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो ये पहला पार्ट है, इसका सेकेंड पार्ट बहुत ही जल्द स्टार्ट होगा। आप यहाँ पे वेट करेंगे। अगर आपने तेरह तारीख से जो है अच्छे से ये वेबसाइट काम करना स्टार्ट किया, तेरह से पहले अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना होगा, क्योंकि वो वाला यूजर आईडी पासवर्ड अब नहीं लेगा, क्योंकि वो डाटा हटा दिया गया है। दोबारा से आपको यहाँ पे लॉगिन करके जो है क्या करना है, सॉरी दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना है और अप्लाई करना है। सेम आधार कार्ड वेरीफाई हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। मन में कोई भी डाउट है, कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में पूछेगा। मिलता है किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching, जय हिंद। इसके आगे जो भी अपडेट आएगा मैं आपको अवश्य दूंगा और वेरीफाई होने के बाद जो अगला प्रोसेस होता है उसमें आपका बोनाफाइड, इसके बाद से Fee Receipt और कौन से सत्र के लिए आप पढ़ाई कर रहे हैं, ये सारा चीज आगे जो है आएगा जैसे वेरीफाई कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसके आगे जब भी मैं वीडियो लेकर आऊं आपको तुरंत मिल सके। Thank you for watching, जय हिंद।